Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello everyone, welcome to Score High Classes. आज हम टाइप टू करने वाले हैं। हमने पिछली वीडियो में टाइप वन किया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो सबसे पहले उसे देख लें, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिख जाएगा। ओके, तो आज का जो मैंने टाइप टू लिया है वो है हमारा Trigonometry Prove that question. इस वाले टॉपिक में हर स्टूडेंट को प्रॉब्लम होती है कि इसको कैसे करें, इसको कैसे प्रूफ करें। आपने इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन देखे होंगे, किए भी होंगे बहुत सारे क्वेश्चन आपने। इसमें आपको क्या करना होता है, L H S R H S given होता है। हम क्या करते हैं, एल एच एस से आर एच एस जाते हैं या फिर आर एच एस से एल एच एस भी जाते हैं। इस प्रकार से इसको क्या करते हैं, प्रूफ करते हैं। इस टाइप के जो भी क्वेश्चन होते हैं उसमें सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये होता है स्टूडेंट को कि इस क्वेश्चन को कैसे करें, कैसे सॉल्व करें कि हमारा क्या हो, एल एच एस से अगर सॉल्व करें तो आर एच एस आ जाए, आर एच एस से सॉल्व करें तो एल एच एस आ जाए। तो इस वीडियो को पूरा अच्छी तरीके से देखिए। मैं आपको एक ट्रिक बताने वाला हूं जिससे प्रूफ, प्रूफ डेट वाले जितने भी क्वेश्चंस बनेंगे आसानी से ये हो जाएंगे। जितने भी हमारे क्वेश्चन हैं आसानी से क्या होंगे, बन जाएंगे। जो मेरा ट्रिक है कुछ इस प्रकार से है। सबसे पहले इसको अच्छी तरीके से समझ लेते हैं कि ये क्या चीज़ है। सबसे पहला स्टेप में आपको क्या करना है, क्वेश्चन को देखते ही कि अगर उसमें ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी आती है तो सबसे पहले उसको क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे। अगर ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी अगर आपको नहीं दिख रहा हो, अगर आपको वहाँ पे टेन कॉट इस प्रकार से कुछ भी दिख रहा हो तो सबसे पहले उसको क्या करेंगे, साइन कॉस में चेंज कर देंगे। अगर ये भी अगर आपको गिवन हो, अगर एलसीएम टाइप का दिख रहा हो तो वहाँ एलसीएम लेंगे। फिर आपको क्या करना है, अगर कोई अलजेब्रिक आइडेंटिटी दिख रही है तो वो भी हमें क्या करना पड़ेगा, उसको भी करना पड़ेगा। उसमें भी कुछ देखते हैं कि कौन-कौन से आइडेंटिटी आपको यूज करने हैं। ये वाला करना है, ए प्लस बी का whole square, A minus B का whole square, A square minus B square, A plus A square plus B square वाला, ए प्लस बी प्लस सी का होल स्क्वायर। इसको भी आसानी से याद कर सकते हैं ये वाला। सबसे पहले A square B square C square कर देना है, सारे पॉजिटिव हैं, plus two A B plus two B C plus two C A. यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे एक माइनस हो गया, माइनस सी का। तो इसको अगर आप याद कर लेते हो तो इसमें जहाँ जहाँ आपको सी दिख रहा है वहाँ पे आप माइनस साइन लगा दो।
तो यहाँ से देख सकते हो माइनस सी का स्क्वायर तो प्लस में ही आने वाला है, यहाँ पे एक जगह यहाँ पे सी दिख रहा है तो यहाँ माइनस हो गया, यहाँ भी माइनस हो गया। यहाँ पे आप देख सकते हो माइनस में क्या है, बी है और सी है, तो जहाँ भी आपको बी और सी दिखे, इसमें तो तीनों में बी और सी दिख रहा है, तो यहाँ पे सारे क्या हो गए, माइनस हो गए। अगर आपको कोई अलजेब्रिक आइडेंटिटी भी अगर नहीं दिख रही है तो लास्ट हमारा क्या करना पड़ेगा, रेशनलाइजेशन करना पड़ेगा। तो ये क्या है, स्टेप बाय स्टेप ये आपका क्या है, अप्रोच है क्वेश्चन को करने का कि कैसे करेंगे। अगर ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी दिखती है तो उसको यूज करेंगे, अगर ये नहीं दिखती तो देन अगला स्टेप करेंगे, फिर देन अगला स्टेप, ऐसे करके आप काम करोगे। ठीक है, तो इसका क्वेश्चन देखते हैं, फिर आपको ये अच्छी तरीके से समझ में आएगा। ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी हमने देखे भी हैं, हमारे पास नाइन ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी होते थे। अगर आपने नहीं देखे हैं तो मैं एक बार आपको उसको दिखा देता हूँ। आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लें, क्योंकि मैं ये सारे यूज करने वाला हूँ। ये जो हमारे नाइन है, ये नाइन हमारे ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी होते हैं, तो इसको अच्छी तरीके से लिख लें और याद करें। तो सबसे पहला क्वेश्चन आप देख सकते हैं, हमने लिया है कॉस स्क्वायर थीटा ब्रैकेट में one plus tan square theta equal to one. तो हमारा सबसे पहला स्टेप क्या था कि अगर आपको ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी दिखती है तो सबसे पहले उसको क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो one plus tan square identity आपको पता है ये क्या होता है, सेक स्क्वायर होता है। तो यहाँ से आप सॉल्व करोगे इसको, क्या हो जाएगा, कॉस स्क्वायर थीटा, और ये क्या हो जाएगा, सेक स्क्वायर थीटा। और हमें लाना क्या है, एल एच एस से आर एच एस जाना है, तो वन हमें लाना है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, कॉस स्क्वायर थीटा, और अब यहाँ पे तो कोई आइडेंटिटी दिख नहीं रही है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, देन आगे जाना पड़ेगा। तो हमारा अगला स्टेप क्या था, साइन या कॉस में कन्वर्ट करना है। तो यहाँ पे तो कॉस में एक है, यहाँ सेक को क्या करना पड़ेगा, कॉस में कन्वर्ट। तो क्या हो जाता है ये कॉस स्क्वायर थीटा। यहाँ से ये आप इसको कट करोगे तो क्या आ जाएगा वन, जो कि किसके इक्वल है, आर एच एस के। तो ये क्या हो गया, प्रूव हो गया। दूसरा क्वेश्चन भी कुछ इसी प्रकार से है। मैंने काफ़ी इजी इजी क्वेश्चन शुरू में लिया है क्योंकि आपको अप्लाई करना आ जाए ट्रिक की कैसे यूज हो रहा है ये ट्रिक।
तो एल एच एस हमारा क्या गिवन है, cos square theta plus one upon one plus cot square theta. तो यहाँ से आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक आइडेंटिटी आपको दिख रही है। सबसे पहला स्टेप तो आइडेंटिटी ढूंढने का है, अगर आपको वो मिलता है तो अप्लाई कर देना है। तो ये क्या हो जाएगा, कॉस स्क्वायर थीटा, और ये क्या होता है, one plus cot square theta क्या होता है, कोसेक स्क्वायर थीटा। ये क्या हो जाएगा, कॉस स्क्वायर थीटा, और ये वन अपॉन कोसेक स्क्वायर क्या होता है, साइन, साइन स्क्वायर थीटा। तो cos square theta plus sine square theta क्या होता है, वन, जो कि किसके इक्वल है, आर एच एस के। तो ये भी क्या हो गया अपना प्रूव हो गया। अगला क्वेश्चन हमने लिया है sine upon one minus cos theta equal to cosec plus cot theta. तो ये क्या करना है आपको, ये प्रूफ करना है। तो हमारा एल एच एस क्या गिवन है, तो एल एच एस क्या गिवन है, sine theta upon one minus cos theta. तो पहला स्टेप क्या करना है इसमें अप्लाई, क्वेश्चन को देखते ही सबसे पहले क्या करना है, ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी ढूंढनी है, है तो ठीक है, अदरवाइज आगे चलेंगे। अगला स्टेप क्या था हमारा कि साइन या कॉस में कन्वर्ट, तो यहाँ पे साइन कॉस तो दिख ही रहा है, पहले से ही कन्वर्ट है। तो अगला क्या था, एलसीएम, तो यहाँ पे एलसीएम भी नहीं है। देन आगे चलेंगे तो अगला स्टेप क्या था हमारा, अल्जेब्रिक आइडेंटिटी, तो वो भी यहाँ पे नहीं है। तो लास्ट हमारा बचा क्या, रेशनलाइजेशन, तो वो करना है आपको। तो क्या हो जाएगा रेशनलाइजेशन, यहाँ माइनस है तो प्लस से आपको क्या करना पड़ेगा, one plus cos theta upon one plus cos theta. यहाँ से ये क्या बन जाएगा, one minus cos theta, one plus cos theta क्या हो जाएगा, A minus B A plus B है, तो क्या बन जाएगा, ऊपर क्या आ जाएगा, sine theta one plus cos theta, one का स्क्वायर माइनस क्या बन जाएगा, sine theta into one plus cos theta upon में क्या आ जाएगा, one square minus cos square theta. यहाँ से क्या बनेगा, sine theta one plus cos theta upon में क्या आ जाएगा, one minus cos square theta.
Sine theta one plus cos theta, यहाँ से आप लिख सकते हो one minus cos square identity दिख गई आपको, तो फिर से आप अप्लाई कर दो, ये क्या होता है साइन स्क्वायर थीटा। यहाँ से एक साइन कैंसिल आउट हो जाएगा, तो क्या बचा हमारा one plus cos theta upon में क्या बचा साइन थीटा। हमें आर एच एस को भी ध्यान में रखना है कि कैसे करते जाना है स्टेप, और ध्यान में देना भी है कि कैसे इसको लाना भी है, क्या गिवन है, तो उसको भी ध्यान में रखेंगे। तो क्या करेंगे, यहाँ से हमें चाहिए कॉसेक और कॉट। तो यहाँ से आप देख सकते हो, अगर मैं इसको ऐसे लिख दूँ sine theta plus cos theta upon sine theta, तो आपको यहाँ से क्या मिल जाएगा कोसेक थीटा और प्लस कॉट थीटा, जो कि किसके इक्वल है, आर एच एस के इक्वल है। तो यहाँ से भी ये क्या हो गया, प्रूफ हो गया। अगला क्वेश्चन है हमारा tan theta plus sine theta upon tan theta minus sine theta, और आर एच एस में क्या है sec theta plus one sec theta minus one. तो आपको ये वाला लाना है और एल एच एस से आप स्टार्ट करो। तो एल एच एस हमारा क्या गिवन है, tan theta plus sine theta upon tan theta minus sine theta. हमारा क्या ट्रिक है कि आपको अगर यहाँ पे ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी दिख रही है तो लगाओ, अदरवाइज आप क्या करो अगले स्टेप पे जाओ। तो यहाँ तो कोई दिख नहीं, यहाँ पे कोई आइडेंटिटी है नहीं, तो अगला स्टेप हमारा क्या है कि साइन या कॉस में आपको चेंज करना पड़ेगा। तो यहाँ पे साइन में तो एक है ही, यहाँ पे टेन को क्या करना पड़ेगा, साइन में चेंज करना पड़ेगा। साइन अपॉन कॉस होता है, तो टेन के जगह हम क्या लिख लेंगे, sine theta upon cos theta plus sine theta upon यहाँ से क्या आ जाएगा, sine theta upon cos theta minus sine theta. हमें क्या लाना है, सेक थीटा प्लस वन। अगर मेरा यहाँ पे क्या हो जाए, वन अपॉन कॉस हो जाए तो हमारा सेक आ जाएगा। तो हम यहाँ से क्या करते हैं, साइन थीटा को दोनों टर्म में क्या है साइन है, तो साइन को क्या करते हैं कॉमन ले लेते हैं। तो यहाँ से आपको क्या मिल जाएगा, वन अपॉन कॉस थीटा मिल जाएगा, और यहाँ पे वन जो कि यहाँ पे आर एच एस में दिख भी रहा है। तो क्या करते हैं हम यहाँ से साइन थीटा को कॉमन ले लेते हैं, तो वन अपॉन कॉस थीटा बचेगा प्लस में वन बचेगा, नीचे भी साइन को आप क्या करो कॉमन ले लो, यहाँ से क्या बचेगा one upon cos theta minus का वन। साइन साइन क्या होगा कैंसिल आउट होगा। और वन अपॉन कॉस क्या होता है, sec theta plus one upon sec theta minus one, ये भी किसके इक्वल आ गया, आर एच एस के। तो आप देख सकते हैं किस प्रकार से हम ट्रिक का यूज कर रहे हैं। अगला जो क्वेश्चन हमने लिया है, cot theta minus tan theta equal to two cos square theta minus one upon sine theta into cos theta. सबसे पहले एल एच एस को हम लिख लेते हैं। सबसे पहले क्या करते हैं, एल एच एस को हमने लिख लिया है। तो यहाँ पे भी ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी नहीं दिख रही, तो अगला स्टेप हमारा क्या है, साइन या कॉस में कन्वर्ट करना है। तो कॉट को हम क्या कर सकते हैं, cos theta upon sine theta लिख सकते हैं। टेन को sine theta upon cos theta लिख सकते हैं। अब क्या करना है, यहाँ से आपको अगले स्टेप पे जाना है। अगला स्टेप हमारा क्या था, टेक एलसीएम। तो आपको क्या करना है, यहाँ से एलसीएम लेना है। तो क्या मिलेगा, साइन थीटा कॉस थीटा, यहाँ से आपको मिलेगा cos square theta minus sine square theta. तो आपको यहाँ क्या मिलेगा, cos square theta minus sine square theta upon sine into cos theta. तो आपके आर एच एस को भी देखना पड़ेगा आपको कि क्या है आर एच एस में। तो यहाँ पे कॉस वाला पार्ट है, साइन स्क्वायर थीटा जो हमारा है इसको हम क्या कर सकते हैं, one minus cos square theta लिख सकते हैं। तो आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा इसको, क्योंकि हमारे आर एच एस में क्या है, साइन वाला टर्म नहीं है। तो साइन को वैसे भी यहाँ से दिख रहा है कि हमें क्या करना पड़ेगा, cos square theta sine theta cos theta. यहाँ से अगर आप सॉल्व करोगे तो क्या मिलेगा आपको, two cos square theta minus one, क्योंकि ये माइनस अंदर जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा, और ये कॉस स्क्वायर थीटा, ये cos square, two cos square theta, और ये माइनस का वन। यहाँ से क्या मिल जाएगा, साइन थीटा कॉस थीटा, जो हमें क्या है आर एच एस के इक्वल दे रखा है, आ गया है। तो यहाँ से क्या हो गया, ये भी हमारा क्या होता है, प्रूफ हो गया। हमारा अगला क्वेश्चन जो है देख सकते हैं आप, root under one minus sine theta upon one plus sine theta. तो यहाँ से यहाँ से क्या करते हैं, एल एच एस को लिख लेते हैं।
तो आपको यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले आइडेंटिटी नहीं दिख रही, साइन कॉस में भी है। अगला स्टेप है हमारा क्या, एलसीएम, वो भी नहीं है। फिर अगला देन अगला क्या था, अलजेब्रिक आइडेंटिटी, वो भी नहीं दिख रही। तो अगला क्या है हमारा, रेशनलाइजेशन। तो वही आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे करना पड़ेगा। तो वन प्लस साइन है तो क्या करना पड़ेगा, वन माइनस साइन थीटा से क्या करना पड़ेगा, ये रूट के अंदर है इसलिए हमने रूट के अंदर ही इसको क्या किया है, रेशनलाइजेशन किया है। तो यहाँ से आपको क्या मिलेगा, वन माइनस साइन थीटा का होल स्क्वायर मिलेगा और नीचे क्या मिलेगा, ए प्लस बी और ए माइनस बी क्या है, A square minus B square. तो वन का स्क्वायर वन ही होगा और माइनस का क्या हो जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा। इसको आगे सॉल्व करते हैं हम, one minus sine theta upon one minus sine square theta क्या हो जाएगा, कॉस स्क्वायर थीटा। यहाँ से क्या लिख सकते हैं, one minus sine theta upon cos theta का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। ये स्क्वायर से ये रूट क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। तो हमारा क्या मिला, one minus sine theta upon cos theta. इसको आगे सॉल्व करेंगे तो क्या मिलेगा हमें, क्योंकि हमें लाना है sec theta minus tan theta. क्या लाना है, sec theta minus tan theta. तो यहाँ से क्या मिल जाएगा, वन अपॉन कॉस थीटा करेंगे तो यहाँ से सेक थीटा मिल जाएगा और यहाँ से माइनस का टेन भी आपको मिल जाएगा, sine theta upon cos theta. तो क्या मिला हमें, sec theta minus tan theta, जो किसके इक्वल है, आर एच एस के। तो ये भी हमारा क्या होता है, प्रूव हो गया। अगला क्वेश्चन है हमारा one minus sine theta upon one plus sine theta equal to क्या है, sec theta minus tan theta का होल स्क्वायर लाना है हमें। तो सबसे पहले क्या करते हैं, एल एच एस को क्या करते हैं, लिख लेते हैं। सबसे पहले आइडेंटिटी यूज करना है तो आइडेंटिटी नहीं दिख रहा। अगला स्टेप हमारा साइन कॉस का, वो भी है। फिर उससे अगला स्टेप हमारा क्या था कि एलसीएम लेना है तो वो भी नहीं है। फिर देन क्या था, अलजेब्रिक आइडेंटिटी, वो भी नहीं है। तो हमारा क्या लास्ट वाला क्या है, रेशनलाइजेशन, तो आपको वही कर देना है। तो क्या आ जाएगा, वन माइनस साइन थीटा से आपको करना पड़ेगा रेशनलाइजेशन। यहाँ से आपको क्या मिलेगा, वन माइनस साइन थीटा का होल स्क्वायर, नीचे आपको क्या मिलेगा, A plus B A minus B A minus B का होल स्क्वायर मिलेगा।
फिर आपको क्या करना है, यहाँ से वन माइनस साइन थीटा का होल स्क्वायर लिख लेना है। यहाँ पे आइडेंटिटी दिख रही है तो इसको क्या करना है, कॉस स्क्वायर थीटा में चेंज कर देना है। कॉस स्क्वायर थीटा में चेंज कर दिया हमने। फिर क्या करना है आपको, one minus sine theta upon cos theta का होल स्क्वायर। यहाँ से आपको क्या मिलेगा, क्योंकि हमें लाना है क्या, सेक और टेन, तो यहाँ से आपको वन अपॉन कॉस सेक बन जाएगा और साइन अपॉन कॉस टेन बन जाएगा। तो आपको वही कर लेना है, अलग अलग आपको इसको कर दें। तो यहाँ से आपको क्या मिलेगा, sec theta minus tan theta का क्या हो गया, होल स्क्वायर। ये भी अपना आर एच एस के इक्वल आ चुका है। तो बहुत ही आसानी से हम क्या कर रहे हैं, इसको सॉल्व कर रहे हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा एल एच एस, सबसे पहले लिख लेते हैं cos theta upon one minus sine theta, cos theta plus one plus sine theta. इस बार आपको दिख रहा होगा कि आइडेंटिटी तो नहीं दिख रही, यहाँ एल एच ये साइन और कॉस भी हमारा है। देन अगला क्या है हमारा, टेक एलसीएम। तो यहाँ पे क्या करना पड़ेगा आपको, एलसीएम दिख रहा है तो आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, एलसीएम लेना पड़ेगा। तो हम क्या करते हैं, एलसीएम को करते हैं। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, one minus sine theta into one plus sine theta, और ऊपर क्या आ जाएगा, कॉस थीटा आ जाएगा, और एक बार क्या आ जाएगा, one plus sine theta plus cos theta one minus sine theta. आप इसको आगे सॉल्व करो, क्या आ जाएगा, cos theta plus cos theta into sine theta, यहाँ क्या आ जाएगा, cos theta minus cos theta sine theta. नीचे क्या है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर दिख रहा है तो one minus sine square theta लिख लेना है यहाँ से। यहाँ पे आप देख सकते हैं कॉस थीटा साइन थीटा यहाँ प्लस में है और यहाँ माइनस में है, तो ये क्या हो गया, कैंसिल आउट हो गया। ऊपर क्या बचा, टू कॉस थीटा, और नीचे आइडेंटिटी दिख रही है तो उसको क्या करना है, कन्वर्ट कर लेना। तो क्या हो गया ये कॉस स्क्वायर थीटा। यहाँ से एक कॉस क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट, टू अपॉन क्या आ जाएगा, कॉस थीटा, और ये क्या आ जाएगा, टू सेक थीटा, जो हमें क्या है आर एच एस में लाना था। तो ये भी हमारा क्या हो गया, प्रूफ हो गया।
तो आपने देखा कि किस तरीके से हम अपने ट्रिक को यूज कर रहे हैं, सारे क्वेश्चन को किया भी है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करना ना भूलें और अपने फ्रेंड के साथ भी इसको क्या करें, शेयर करें। Okay, thank you for watching.